किसी ने क्या खूब कहा है कि हमारा मस्तिष्क ही हमारा सबसे बड़ा मित्र और हमारा सबसे बड़ा शत्रु भी है। जब ये हमारे पॉजिटिव वे में लेके जाता है तो समस्याओं का डट कर सामना करने की शक्ति देता है और हमें विजय की ओर ले जाता है। लेकिन जब ये नेगेटिव हो जाता है तो फिर ये हमें कहता है कि भाग जाओ और हार मान लो। इसलिए दोस्तों, सदैव हमें सकारात्मक रहना है, ऐसे लोगों की संगति करनी है जो पॉजिटिव रहते हैं, जो समस्याओं से लड़ना सिखाते हैं, भागना नहीं, क्योंकि ऐसे लोग ही जीवन में हमें सफलता प्राप्त करवा सकते हैं। याद रखिएगा कि संगत का असर हमारे व्यक्तित्व पर जरूर पड़ता है। दोस्तों, बहुत सारे लोग होते हैं जिन्हें जीवन में हर पल, हर क्षण, हर कंडीशन में कंप्लेन ही रहती है। गर्मी है तो बहुत गर्मी है, सर्दी है तो बहुत सर्दी है, बरसात है तो कीचड़ भरा है। यानी कि ऐसे लोगों का जो नज़रिया होता है वो मीन मेघ भरा होता है और ऐसे लोग निश्चित रूप से सफल तो नहीं ही होते हैं। नमस्कार, गुड मॉर्निंग, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का study with gyan prakash के मॉर्निंग न्यूज सेशन में। दोस्तों, आज है सत्रह दिसंबर। शुरू करते हैं आज की मॉर्निंग न्यूज। खंड शिक्षा अधिकारी की शैक्षिक योग्यता पर अभी विवाद थमा नहीं है। अभ्यर्थी लगातार प्रयास कर रहे हैं कि वो लोग कुछ पॉइंट्स को एक्सप्लेन करवा पाएँ आयोग के द्वारा। मैंने भी इसके बारे में आयोग को पत्र लिखा है, जैसे ही सूचना मिलती है तुरंत आपको बताया जाएगा। दोस्तों, यहाँ पर बीएड और एलटी वाले beo का आवेदन कर सकेंगे, ये बात तो बिल्कुल स्पष्ट है। हालांकि जो एलटी डिप्लोमा था ये उन्नीस सौ छियानवे सत्तानवे में ही बंद हो गया है और बहुत सारे अभ्यर्थी तो छियानवे सत्तानवे में उनका हाई स्कूल और इंटर भी पास नहीं रहे होंगे। तो ऐसे लोग तो एलटी से मतलब एलटी का कोई मतलब ही नहीं है। फिलहाल सिर्फ एक शैक्षिक योग्यता है जो कि बिल्कुल स्पष्ट है और वो ये है कि बीएड वाले इसमें आवेदन कर सकेंगे। नोटिफिकेशन को अगर एक्सप्लेन किया जाए तो बहुत सारे पॉइंट निकल के सामने आते हैं, जैसे कि जो लोग शिक्षा शास्त्र में या शिक्षा शास्त्र लेकर स्नातक हैं वो लोग भी आवेदन कर सकेंगे या नहीं कर सकेंगे। और इसी के साथ एक पॉइंट और भी सामने आता है कि बीटीसी वाले इसमें एलिजिबल हैं या नहीं हैं। तो दोस्तों, ये सारी बातें अभी जो है व्याख्यायित नहीं हो सकी। फिलहाल जो बिंदु बिल्कुल स्पष्ट हैं उसके बारे में बात कर लेते हैं। खंड शिक्षा अधिकारी के लिए बीएड बिल्कुल मान्य है और इसमें कोई भी संदेह नहीं है। केवल बीटीसी मान्य है या नहीं, इसके बारे में बस इतना कहा जा सकता है कि बीटीसी को अभी सिर्फ वेटेज के रूप में माना जा रहा है। यानी कि अगर कोई व्यक्ति बीएड है प्लस बीटीसी भी है तो उसको जो वेटेज दिया जाएगा, वरीयता दी जा रही है। डायरेक्टली बीटीसी को अभी मान्य नहीं किया गया है, ठीक है। और बीएड के समकक्ष कौन-कौन सी अर्हताएं होती हैं इस पर भी अभी कोई स्पष्ट रूप से बात सामने नहीं आई है। यानी कि अभी कुछ बिंदु हैं जिस पर स्पष्टीकरण शेष है। फिलहाल बीएड वाले इसमें आवेदन कर सकते हैं या फिर अगर आपके पास एलटी डिप्लोमा है तो भी आप आवेदन कर सकते हैं। एलटी डिप्लोमा बहुत कम लोगों के पास होगा। फिलहाल एक ही एलिजिबिलिटी बचती है बीएड कि इसके जो लोग बीएड होल्डर हैं वो लोग फटाफट आवेदन कर सकते हैं। बीएड के साथ जिनके पास बीटीसी है वो लोग भी आवेदन करें और उनको वेटेज मिलेगा। बाकी की जानकारी जैसे ही हमें प्राप्त होगी हम तुरंत आपको अपडेट करेंगे।
अब बात कर लेते हैं कि इसकी परीक्षा कब तक हो सकती है। तो दोस्तों, खंड शिक्षा अधिकारी की जो प्रारंभिक परीक्षा होगी, इसके बारे में मैंने आप लोगों को एक वीडियो के माध्यम से सूचित कर दिया था कि इसका सिलेबस क्या होगा और परीक्षा पैटर्न क्या होगा। प्रारंभिक परीक्षा में एक पेपर होगा और ये क्वालिफाइंग होगा और इसका जो लेवल होगा बिल्कुल वही रहने वाला है जो कि समीक्षा अधिकारी परीक्षा का रहता है, यानी कि जो परीक्षा हो रही है यूपीपीसीएस की, उससे थोड़ा सा बिलो। तो तैयारी आपको डिफिकल्टी लेवल से ही करनी होगी और इस चैनल पर लगातार इसकी क्लासें चलेंगी। अगर आप लोग अपनी तैयारी करना चाहते हो तो हमारे इस चैनल से आप लोग जुड़ सकते हो। साथ ही साथ आप लोगों को पीडीएफ भी प्रोवाइड करवाई जाएगी। लेकिन एक बात और भी है कि कुछ कोर्सेज हम पेड रखेंगे ताकि जो गंभीर किस्म के अभ्यर्थी हैं वो लोग अपनी मंजिल को प्राप्त कर सकें और हम उनकी पूरी मदद कर सकें। एक्चुअली फ्रेंड्स, जो पेड कोर्स होते हैं उसको चलाने का बेसिक जो मोटो होता है, मकसद होता है, वो ये होता है कि जब हम किसी से फीस लेते हैं, चाहे वो एक रुपये ही क्यों ना ली जाए, तो फिर हम डेडिकेट हो जाते हैं, हम बद्ध हो जाते हैं, बध जाते हैं कि हमें कोर्स को कंप्लीट करवाना ही है और इसके लिए हम पेड कोर्सेज लेकर आएंगे आप सभी लोगों के लिए। आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स, चलते हैं अगली खबर पर। देखो, एक बड़ी खबर है जिसका विरोध होना शायद निश्चित है। शायद की बात इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि हो सकता है कि ना भी हो। फिलहाल माइनॉरिटी जो इंटरमीडिएट कॉलेज हैं, अल्पसंख्यक सहायता प्राप्त माध्यमिक विद्यालयों में नियुक्ति के लिए सरकार नियमावली में संशोधन कर रही है और उत्तर प्रदेश इंटरमीडिएट शिक्षा अधिनियम 1921 में संशोधन करते हुए प्रधानाचार्य पद के लिए सामान्य और ओबीसी अभ्यर्थियों से आवेदन फीस बारह हजार रुपये, जबकि एससी एसटी से सात सौ रुपये रखी गई है। ध्यान दीजिएगा कि यहाँ पर जनरल और ओबीसी को प्रधानाचार्य पद के लिए आवेदन करने के लिए बारह हजार रुपये फीस देनी होगी और जो एस सी एस टी हैं उनको सात सौ रुपये फीस देनी होगी। सामान्य और ओबीसी अभ्यर्थी की फीस एस सी एस टी से लगभग सत्रह गुना अधिक होगी और शिक्षक पद के लिए सामान्य व ओबीसी से छः सौ रुपये और एस सी एस टी से चार सौ रुपये की फीस ली जाएगी। जैसा कि आपको पता होगा कि अब तक ऐसे जो स्कूल होते थे माइनॉरिटी इंटरमीडिएट कॉलेज, उसमें मैनेजमेंट ही एक तरीके से भर्ती करता था। प्रबंधक जो होते थे वो अफसरों से स्वीकृति लेते थे और उसके बाद नियुक्ति कर देते थे, लेकिन इसमें काफ़ी विसंगतियां और धांधली सामने आ रही थी, तो इसको पारदर्शी बनाने के लिए सरकार ने इसमें हस्तक्षेप किया है। और 12 सितंबर को जारी गजट के अनुसार सीधी भर्ती से भरे जाने वाली रिक्तियों की संख्या तय करने के बाद प्रबंधक बहुप्रचलित कम से कम एक हिंदी और एक अंग्रेजी पेपर में नोटिफिकेशन आउट करेंगे। उसके बाद फिर ये पूरी प्रक्रिया होगी और प्रधानाचार्य, प्रवक्ता, सहायक अध्यापक और प्राइमरी अध्यापक के लिए नब्बे अंकों की लिखित परीक्षा होगी, दस अंक का इसमें इंटरव्यू होगा और ये सारी जो प्रक्रिया होगी वो शिक्षा निदेशक मंडल के लिए पंद्रह या अधिक विशेषज्ञों के पैनल तैयार कर जेडी को भेजेंगे। इनमें से तीन के नाम साक्षात्कार के लिए जेडी प्रबंधन को उपलब्ध कराएंगे, यानी कि सब कुछ इसमें प्रदेश स्तर पर होगा। नब्बे अंक की लिखित परीक्षा होगी, दस अंक का इसमें इंटरव्यू होगा। तो ये सारी प्रक्रिया फॉलो की जाएगी। फिलहाल इसमें सिर्फ एक ही बात ऐसा है जो कि मतलब इस पर ऑब्जेक्शन हो सकता है और वो कौन सा है, फीस बहुत अधिक रखी गई है प्रिंसिपल के पद के लिए। आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स, चलते हैं अगली खबर पर। और अगली खबर ये है, जीव विज्ञान 2016 से जुड़ी हुई खबर है। आप लोगों को काफ़ी समय से इस बात का इंतजार रहा होगा। फिलहाल ये जो खबर है उसके अनुसार इंटरमीडिएट कॉलेजों में सामान्य विज्ञान विषय के अध्यापकों की भर्ती परीक्षा में अपर मुख्य सचिव माध्यमिक शिक्षा से व्यक्तिगत हलफनामा मांगा गया है और कोर्ट ने इसके लिए उन्हें तेरह जनवरी तक का समय दिया है। उन्होंने कहा कि अगर तेरह जनवरी तक हलफनामा प्राप्त नहीं होता है तो याचियों ने जो साक्ष्य उपलब्ध करवाए हैं उसी के बेस पर फैसला दे दिया जाएगा। आदेश न्यायमूर्ति अजित कुमार ने राज राजबहादुर सिंह व अन्य की याचिका पर वरिष्ठ अधिवक्ता आर के ओझा और अधिवक्ता आलोक मिश्र को सुनकर दिया है। मामले के तथ्यों के अनुसार 6 जून 2016 को जंतु विज्ञान, भौतिक विज्ञान, रसायन विज्ञान व जीव विज्ञान विषय को एकीकृत कर सामान्य विज्ञान विषय के प्राध्यापकों की भर्ती का विज्ञापन जारी किया गया था। इस विज्ञापन में स्नातक स्तर पर गणित की योग्यता निर्धारित की गई है। कहा गया है कि जीव विज्ञान के छात्र गणित नहीं लेते हैं, इसलिए जीव विज्ञान के एक सौ अट्ठावन पदों को विज्ञापन से अलग कर दिया गया है और इसे लेकर याचिका दाखिल हुई है, जिस पर तेरह जनवरी तक हलफनामा मांगा गया है। एक्चुअली में फ्रेंड्स, यहाँ पर अगर देखा जाए तो काफ़ी विसंगतियाँ सामने निकल कर आती हैं। एलटी ग्रेड में जीव विज्ञान की परीक्षा भी हुई थी और उसका परिणाम भी जारी हो गया, तो फिर माध्यमिक में जीव विज्ञान को एक अलग विषय क्यों नहीं माना जा रहा, ये काफ़ी सोचने योग्य विषय है और इस पर देखते हैं हलफनामे में क्या बात सामने आती है। फिलहाल मुझे तो यही प्रतीत होता है कि क्योंकि एलटी ग्रेड में जीव विज्ञान एक विषय है और उत्तर प्रदेश का ही मैटर है, तो जीव विज्ञान बहाल तो जरूर होगा। आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स, जब आयोग के विशेषज्ञों की होगी परीक्षा, मतलब यहाँ पर न्यूज ये निकल के आ रही है कि अब तक यूपीपीएससी पिछली जितनी भी परीक्षाएँ करवा रहा है उसमें लगभग लगभग सभी परीक्षाओं में बहुत सारे प्रश्नों पर अभ्यर्थियों के द्वारा आपत्ति की जाती है और उसके बाद जो आंसर की जारी होती है, आंसर की भी मतलब चैलेंज की जाती है, यानी कि अंतिम आंसर की भी कई बार चैलेंज की गई है। तो इस बार जो परीक्षा हुई है यूपीपीएससी 2019 की, क्वेश्चन पेपर आप लोगों ने अगर देखा होगा तो बहुत ही अच्छी बात है, नहीं देखा है तो देख लीजिएगा। हालाँकि इसका हल मैंने इसी चैनल पर अवेलेबल करवा दिया था, उसको भी आप लोग वॉच कर सकते हो। और पूरे क्वेश्चन पेपर को आप हमारी website study with Gyan Prakash dot com पर जाकर डाउनलोड भी कर सकते हो और देख सकते हो कि इस बार प्रश्नों का जो स्तर था वो काफ़ी उच्च स्तर रखा गया था। बहुत सारे ऐसे टॉपिक जो कि रेगुलर रूप से पूछे जाते थे उन पर प्रश्न नहीं बने थे, जैसे कि उत्तर प्रदेश जीके पर कोई भी प्रश्न नहीं था, तो उत्तर प्रदेश जीके की जिन लोगों ने तैयारी की थी उनका परिश्रम भी व्यर्थ गया और बाकी के जो प्रश्न थे वो भी काफ़ी बारीक अध्ययन की मांग रखते थे। फिलहाल क्वेश्चन पेपर स्तरीय रहा, अभ्यर्थी जो हैं वो अब फिलहाल इंतजार कर रहे हैं कि इसकी आंसर की कब आएगी और आंसर की जारी करना आयोग के लिए एक चैलेंज होता है, क्योंकि हर बार आंसर की ही चैलेंज हो जाती है।
आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स, चलते हैं अगली खबर पर। अगली खबर है कि सी एच एस एल दो हज़ार सत्रह के पाँच हज़ार आठ सौ चौहत्तर पदों पर होगी भर्ती। परिणाम जो होंगे वो बीस दिसंबर तक जारी कर दिए जाएंगे और आयोग की ओर से सी एच एस एल में पोस्टल डिपार्टमेंट में तीन हज़ार दो सौ बाईस पद और L D C J S A के दो हज़ार छः सौ छियालीस पद, कुल मिलाकर पाँच हज़ार आठ सौ चौहत्तर पदों पर भर्ती की जाएगी। केंद्रीय सुरक्षा बलों में कुल मिला के देखा जाए तो साठ हज़ार दो सौ दस सिपाहियों की भर्ती होनी है और यहाँ पर जो आयोग की ओर से जारी सूचना में कहा गया है कि B S F, C I S F, S S B, I T B P, N I A सहित अन्य विभागों के लिए पचास हज़ार छः सौ निन्यानवे पुरुष पदों और नौ हज़ार पाँच सौ ग्यारह महिला पदों को मिला लिया जाए तो छः हज़ार सॉरी साठ हज़ार दो सौ दस पदों पर भर्ती होने वाली है। और इस बार यूपीटीईटी में जो प्रश्न पत्र होगा वो चौंकाने वाला हो सकता है। इस बात की पूरी संभावना है कि इस बार का जो प्रारूप होगा वो बिल्कुल सीटेट के प्रारूप पर होगा, क्योंकि पिछली बार जो रिजल्ट जारी हुआ उसमें बहुत बड़ी संख्या में अभ्यर्थी जो हैं वो उत्तीर्ण हो गए। तो इस बार प्रश्नों का जो स्टैंडर्ड है उसे बढ़ाने का, बढ़ाने की कोशिश की जा रही है। कारण ये है कि बहुत अधिक संख्या में लोग सीटेट पास हो जाते हैं तो एक तरीके से ये सरकार के लिए एक चैलेंज हो जाता है। इसलिए सरकार ऐसा प्रयास कर रही है कि वो जो है प्रश्नों का लेवल थोड़ा सा हाई रखे। सीटेट के लेवल का प्रश्न पत्र इस बार आपको देखने को मिल सकता है। परीक्षा संस्था कई दिनों तक विषय विशेषज्ञों के संपर्क में रही है ताकि पेपर में संभावित बदलाव हो सके। हालांकि इस बार भी आमूलचूल परिवर्तन नहीं हो पा रहा है। सूत्रों की माने तो आंशिक बदलाव है, यानी कि वह सब पाठ्यक्रम का ही हिस्सा होगा। केवल प्रश्न पूछने और उसका उत्तर देने में अभ्यर्थियों को मेहनत करनी होगी। बेसिकली देखा जाए तो प्रश्न जो होंगे वो थोड़ी सी गहराई लिए हुए होंगे और इसके लिए आपको तैयार रहना होगा। और इसी के साथ चलते हैं अगली खबर पर। एआरपी एक ऐसा पद जिसके लिए शिक्षक आवेदन नहीं कर रहे हैं और इसका कारण क्या है कि ज़्यादातर शिक्षक संघ इसका विरोध कर रहे हैं, क्योंकि एआरपी को अपनी रिपोर्ट प्रेरणा ऐप पर अपलोड करनी है और प्रेरणा ऐप से अब भी जो शिक्षक हैं वो दूरी बनाकर चल रहे हैं। वहीं शिक्षक संघों ने ऐलान कर दिया है कि जो शिक्षक इस परीक्षा में शामिल होंगे उनकी संघ की सदस्यता समाप्त कर दी जाएगी और भविष्य में उन्हें किसी भी तरह का सहयोग नहीं दिया जाएगा। बेसिक शिक्षा विभाग ने एबीआरसी के पद खत्म करते हुए ब्लॉक पर एआरपी और जिला स्तर पर अकादमिक रिसोर्स ग्रुप बनाने की नई व्यवस्था बनाई है। इन एआरपी को हर महीने न्यूनतम तीस स्कूलों के शिक्षकों को सहयोग देना है और इसके लिए उन्हें पच्चीस सौ रुपया मासिक भत्ता भी दिया जाएगा। तो फ्रेंड्स, ये थी आज की बड़ी अपडेट्स। अगर वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर करें। हम मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए हमें आज्ञा दीजिए। नमस्कार, जय हिंद।